नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, Anand tutorial में आपका स्वागत है। आज की पाठशाला में हम कक्षा दूसरी विषय गणित गणित विषय में आज हम आओ धारिता नापें। ठीक है बच्चों, जिस बर्तन में अधिक पानी आता है उसके नीचे दिए चौखटों को रंगो। बच्चों यहाँ पे दो बर्तन दिए गए हैं आपको, एक ये बड़ी बाल्टी है और एक ये छोटा कप है। और आपसे कहा जा रहा है कि जिस बर्तन में ज्यादा पानी आता है उसके नीचे जो चौखट है उसको रंग भरो। तो बच्चों इन दोनों चित्र में कौन से बर्तन में ज्यादा पानी आएगा? ये गुलाबी वाले में, क्योंकि ये बड़ा है, है ना। तो इसे हमें क्या करना है, रंग देना है। आप इसी प्रकार पेंसिल से रंग दो। मैं पेन से रंग रही हूँ, मेरे पास रंग नहीं है। अगर आपके पास रंग है तो आप रंग से रंग दो। देखो यहाँ पे लिखा है ना, जिस बर्तन में अधिक पानी आता है उसके नीचे दिए गए चौखट को रंगो। तो ये बाल्टी है, ये बड़ी है, इसमें ज्यादा पानी आएगा, इसलिए हम इसके नीचे चौखट में रंग भर दिए। और ये कप है, ये छोटा सा है, इसमें पानी कम आएगा, इसलिए यहाँ पर हमने रंग नहीं भरा, क्योंकि इसमें कम पानी आएगा और इसमें ज्यादा पानी आएगा। अब दूसरे चित्र में भी हमें वही करना है। ये ग्लास का चित्र है और ये कप का चित्र है। तो बच्चों ज्यादा पानी किस में आएगा, ग्लास में आएगा कि कप में आएगा? सही, सबसे ज्यादा पानी ग्लास में आएगा। तो हम इस ग्लास के नीचे चौखट में रंग भर देंगे, क्योंकि इसमें ज्यादा पानी आएगा। और जो कप है वो छोटा सा है, उसमें ज्यादा पानी नहीं आएगा। अगर आपके पास कलर है तो आप कलर कर दो। बच्चों मोम कलर लेना, वाटर कलर मत लेना, ठीक है। आप लोग अभी बहुत छोटे हो तो मम्मी को बोलिए मोम का कलर लेने के लिए, ठीक है। तो ये ग्लास में ज्यादा पानी आएगा तो हमने यहाँ पे रंग रंग दिया, और ये बाल्टी में ज्यादा पानी आएगा इसलिए इसके नीचे के चौखट को हमने रंग दिया। इधर कप में भी थोड़ा पानी आएगा और इस कप में भी थोड़ा पानी आएगा, इसलिए इन दोनों में हमने रंग नहीं भरा। इन दोनों में भरा है क्योंकि इसमें ज्यादा पानी आएगा, ठीक है बच्चों। चलो आगे देखते हैं।
यश और रमा रसोई घर से अलग अलग बर्तन लेकर आए। बच्चों, रमा और यश, ये लोग क्या करते हैं? रसोई घर रसोई घर मतलब किचन। किचन से अलग अलग बर्तन लेकर आते हैं। किचन तो आपको पता है ना, जहाँ पे मम्मी खाना बनाती है। हाँ तो रमा और यश, ये लोग रसोई घर से बहुत सारे बर्तन लेकर आते हैं। उनके पास एक मग, एक बाल्टी, एक गिलास था। उन लोगों के पास एक मग, एक बाल्टी और एक गिलास था। उन्होंने यहाँ सारे बर्तन एक कप का उपयोग कर पानी से भरा। इन लोगों ने क्या किया, ये बहुत सारे बर्तन अपने किचन से लेके आए और ये सभी बर्तन में इन्होंने एक कप पानी भरकर डाला। यहाँ पे लिखा है ना, उन्होंने ये सारे बर्तन एक कप का उपयोग कर पानी से भरा। इस कप में पानी भरा और सभी बर्तन में एक एक कप पानी डाला। यश, रमा बताओ किस बर्तन में सबसे अधिक पानी भरेगा? यश पूछता है रमा से कि रमा, इन सब बर्तनों में सबसे ज्यादा पानी कौन से बर्तन में भरेगा? तो बच्चों, सबसे ज्यादा पानी इस बाल्टी में भरेगा, है ना, क्योंकि ये सबसे बड़ी है। तो रमा ने क्या बताया कि सबसे ज्यादा पानी बाल्टी में भरेगा। किसमें भरेगा? बाल्टी में। अब तुम बताओ किस बर्तन में सबसे कम पानी भरेगा? बच्चों, ये जो सारे बर्तन है ना, इसमें से सबसे कम पानी कौन से बर्तन में आएगा बताओ? ये सारे बर्तन में आप पानी भरोगे तो कौन सा बर्तन है जिसमें सबसे कम थोड़ा सा पानी आएगा? तो सबसे थोड़ा सा पानी किसमें आएगा? आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ। ये दोनों प्रश्नों का उत्तर आपको कमेंट करके मुझे बताना है, ठीक है? अब आगे देखो बच्चों, अभी आपको कुछ कृति करना है घर में। कैसे करना है वो मैं आपको बता रही हूँ। आओ कृति करें। तुम अपने रसोई घर से अलग-अलग प्रकार के बर्तन जमा करो। बच्चों, आपको क्या करना है, आपकी मम्मी जहाँ पे खाना बनाती है ना, रसोई घर, किचन, वहां पे जो बर्तन होगा, जरूरी नहीं कि जहाँ जो चित्र इसमें दिखाए गए हैं वही बर्तन आपके पास हो। आपके पास जो भी बर्तन है, आपको चार पांच बर्तन जमा करना है, अलग-अलग साइज के, अलग-अलग प्रकार के। यह सभी बर्तन पानी से भरने के लिए एक कटोरी का प्रयोग करो। आप पांच छह बर्तन ले लीजिए, उसमें पानी भरने के लिए एक छोटी सी कटोरी ले लीजिए।
प्रत्येक बर्तन में कितने कटोरी पानी भरेगा? आपने सभी बर्तन में भरने के लिए कटोरी ले लिया है। उस कटोरी से आपको क्या करना है? प्रत्येक बर्तन में पानी भरना है। प्रत्येक बर्तन में कितने कटोरी पानी भरेगा इसका अंदाजा लगाओ। पहले आप अंदाजा लगाओ कि जैसे ये ग्लास, ये मग है, तो इस मग में, इस कप में कितना पानी आएगा, आप अंदाजा लगाओ और वो लिखो। और फिर उसको आप भर के देखो कटोरी से कितनी कटोरी में भरता है, फिर वो लिखो। एक बार अंदाजा लगा के लिखना है और एक बार भर कर। ये देखो, प्रत्येक बर्तन में कितने कटोरी पानी भरेगा इसका अंदाजा लगाओ और फिर स्वयं पानी भरकर अपने अनुमान की जांच करो। तो आपको ऐसे करना है, कोई एक बर्तन ले लेना है, जैसे ये एक बर्तन है, कप है ना, बड़ा वाला कप है, तो इसमें आप अंदाजा लगाओ कितना पानी आएगा। जैसे आपने अंदाजा लगाया कि इसमें चार कटोरी पानी आएगा, तो यहाँ पे आप लिख दो चार, और फिर आप वो कटोरी लो और कटोरी से आपके पास जो भी बर्तन है उस बर्तन में डाल के देखो, उस बर्तन में चार कटोरी आता है कि पांच आता है। और जितना पानी, जितनी कटोरी पानी आएगा वो यहाँ पे रखने का है। जैसे मैंने अंदाज लगाया कि इसमें चार कटोरी लगेगा, लेकिन जब मैं पानी भर रही हूँ ना तो इसमें पांच कटोरी लगता है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी पांच। मतलब मैंने अंदाजा लगाया था वो गलत हो गया, इसमें तो पांच कटोरी लगेगा। इसी प्रकार आप ना बहुत सारे ऐसे बर्तन लीजिए, तीन चार प्रकार के, और देखिए, आप सोचिए कटोरी से ये कित-, ये टोप कितनी कटोरी पानी डालेंगे तो भरेगा, फिर वो लिखिए। फिर आप कटोरी से भरकर देखिए कि कितनी कटोरी में आपका टोप भरता है। अगर पांच में भरता है तो पांच लिखो, आठ में भरता है तो आठ लिखो। ये काम आपको घर में करना है बच्चों, ठीक है। क्या करना है आपको? ये घर में करना है। आप अपने किचन में से कोई भी चार पांच बर्तन ले लो, फिर एक कटोरी लो और उसी कटोरी से पहले आप बर्तन देखो और अंदाजा लगाओ कि इस बर्तन में कितनी कटोरी पानी आएगा। अगर आपको लगता है चार कटोरी अंदाजा, तो आप चार लिख दो। फिर आप कटोरी से भरकर देखो, क्या चार कटोरी में आपका बर्तन भरता है? भरता है तो ठीक है, नहीं भरता है तो कितनी कटोरी में भरा है वो आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। इसी प्रकार आपको सारे बर्तन में करना है। आगे एक कृति और दी गई है। खांसी की दवा की बोतल के साथ छोटी सी प्लास्टिक की कटोरी मिलती है। बच्चों, आपको खांसी की दवा ये पता है? ईसु, वो खांसी की दवा दिखाओ बटन मेरे को।
दिखाओ बेटा मुझे। नहीं, वो जिसमें ढक्कन है, कैप लगा हुआ है, ये बीच वाला, हाँ ये दिखाइए। हाँ अभी ये देखो बच्चों, ये एक दवा है, ऐसे खांसी की दवा की भी बॉटल आती है, है ना। तो इसके साथ देखो एक ये ऐसे एक प्लास्टिक की कटोरी रहती है, है ना। इसे प्लास्टिक, हम इसको माप के दवा पिलाते हैं बच्चों को। तो आपको क्या करना है, खांसी की दवा की बोतल के साथ छोटी सी प्लास्टिक की कटोरी मिलती है, ये छोटी सी कटोरी है, उस कटोरी से दवा नापते हैं। एक गिलास या एक कप पानी लो, आपको एक गिलास में या एक कप में पानी लेना है। क्या करना है आपको, एक गिलास में या एक कप में पानी ले, लेना है। और देखो छोटी कटोरी से कितना पानी भरेगा। आपको क्या करना है, एक गिलास या एक कटोरी लो और देखो छोटी, फिर ये छोटी कटोरी से कितना पानी भरेगा, फिर वो पानी आपको भरकर देखना है। ठीक है बच्चों, तो आपको आज तो बहुत होमवर्क मिल गया है, ये सारे होमवर्क आपको करने हैं। ठीक है, तो बच्चों जो हमारी आज की पाठशाला है वो यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लोग मेरी पाठशाला देख पाएंगे। और आपको अपने टीचर को मदद करना है ना, तो मुझे मदद करने के लिए बच्चों आप लोग मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। ठीक है, तो अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। आप लोगों ने यहाँ तक पूरा वीडियो देखा उसके लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Bye bye.